दीवारों पे पैनल लगाने का एक ट्रेंड सा चल चुका है आजकल, सब लोग अपनी दीवारों पे पैनलिंग करवा रहे हैं। तो आज आपके लिए यूवी marble sheets जो होती हैं, जो लोग अपनी दीवारों पे लगवाते हैं, जैसे आप सामने देख रहे हो, ऐसी marble sheets आजकल मा, मार्केट में आ चुकी हैं जो एक आपको मार्बल का लुक देंगी। आपकी दीवार में अगर सीलन है, जब आप अपनी दीवार को नया लुक देना चाहते हो तो आप यूवी marble sheets यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा लुक ये देती हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कैसे आपको इसकी इंस्टॉलेशन करवानी है, कहां कहां इसकी इंस्टॉलेशन हो जाती है, कैसे ठेकेदार आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, इसका खर्चा कितना आता है एक दीवार में लगाने का, अगर लकड़ी पे लगाना है तो कैसे लगाना है, अगर दीवार पे लगाना है तो कैसे लगाना है, हर चीज़ पे बात करेंगे। अभी हम बात करते हैं सबसे पहले जहां दीवारों पे आपके सीलन रहती है वहां पे इसको आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें ना क्रोजन लगती है, ना रस्ट लगती है, ना इन पे क्रैक आता है, कुछ इफेक्ट सीलन का इस पे नहीं होता है। तो जिन दीवारों पे सीलन है वहां पे यूवी शीट्स यूज़ करो, काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। लेकिन एक चीज़ होती है, जब आपको दीवारों पे ये यूवी शीट लगानी रहती है तो उसमें हमें प्रोफाइल यूज़ करनी पड़ती है, जिनको मोल्डिंग भी बोलते हैं, U moulding, H moulding, L पट्टी, इसकी हेल्प से इसको फिक्स किया जाता है। अगर आप डायरेक्ट इसको यूवी शीट्स को, आपका जो ग्लू आता है, हीटेक्स का हो गया या इनका अलग से ग्लू आता है, उससे डायरेक्ट चिपकाओगे तो सीलन की वजह से निकलने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आपकी दीवार में सीलन नहीं है तो डायरेक्ट आप लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कभी भी आपको अगर दीवार पे जो marble sheet रहती है, uv marble sheet, तो वो आपको पट्टी के साथ ही लगानी है। वो मैं आगे सारी चीज़ें बात करने वाला, लेकिन जिन जिन लोगों को ये नहीं पता है uv marble sheets है क्या, देखो एक प्रोडक्ट है जो एक एम एम से तीन एम एम की थिकनेस में मोस्टली मार्केट में मिलता है आपको, और ये पूरा लुक किसका देगा, एक इटालियन जो मार्बल आता है उसका लुक दीवारों पे देता है। इसको आप बाथरूम में यूज़ करो, आप किचन में यूज़ करो, इनको आप अपनी दीवारों पे यूज़ करो, एक अच्छी फिनिश, एक अच्छा लुक अगर आपको चाहिए तो आप यूज़ कर सकते हो। आठ बाई चार की शीट मोस्टली मार्केट में ये मिलती है, आप कटिंग के साथ इसको फिक्स करवा सकते हो। इसका रेट एनालिसिस मैं आगे करने वाला हूँ। मेन चीज़ आपको आगे ही पता चलनी है कितने का आएगा, कितना खर्चा पड़ेगा लेबर, वो सब चीज़ें आगे पता चलने वाली हैं। लेकिन अगर मैं आपको सबसे पहले बताऊं, अगर दीवार पे आपको चिपकाना है तो दोनों तरफ क्या होता है, पट्टी you moulding लगाई जाती है और बीच में एच मोल्डिंग लगाई जाती है, उसके हिसाब से फिक्स कर लिया जाता है। ये मैं आगे रेट एनालिसिस में आगे आपको बताऊंगा। और अगर जब आपको दीवार पे चिपकानी रहती है तो डायरेक्ट जैसे सामने आप देख रहे हो, चारों कोने पे हीटेक्स लगाया जाता है, बीच में एक जो ग्लू आता है वो लगाया जाता है और डायरेक्ट इसको चिपका दिया जाता है, कोई दिक्कत इसमें नहीं आपको आती है। अभी पहले मैं इसका कर लेता हूँ रेट एनालिसिस, खर्चा कैसे निकलेगा, फिर उसके बाद मैं बताऊंगा कहाँ गलती होती हैं, कहाँ आपको पैसे बचाने और कहाँ से खरीदना है। तो यही मेन चीज़ है समझने वाली, बाकी तो मोह माया है। तो देखो एक दीवार मैं पकड़ लेता हूँ, एक दीवार पे हमें लगवानी है, दस बाई दस की दीवार है और डायरेक्ट दीवार पे लगवाने वाले हम लोग। तो जो शीट आती है मार्केट में वो मोस्टली स्टैंडर्ड साइज आपको मिलता है आठ बाई चार का।
आठ फुट वो लंबी होती है ऐसे और चार फुट ऐसे होती है, आठ बाई चार की शीट होती है। तो उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो बत्तीस स्क्वायर फीट की वो शीट होती है जो आपको मार्केट में इस समय मिलेगी। ठीक है, तो रूम का हम पकड़ लेते हैं, रूम का खर्चा हमें पड़ता है दस बाई दस की हमारा रूम है, कितना दस बाई दस का रूम है, तो सौ स्क्वायर फीट वो हो गया। तो नंबर ऑफ शीट्स कितनी लगेंगी, इस इसको हमने वॉल पैनलिंग सीधी सीधी करनी है, तो हमें कितनी शीट लगेंगी, तो जितना का हमारा रूम होगा उसको डिवाइड कर देना शीट कितनी साइज है। सौ बाई बत्तीस करते हैं तो हमें मिल जाती है थ्री पॉइंट वन टू शीट्स हमें लगने वाली हैं। तो हमें आधी शीट तो कोई देगा नहीं, तो हमें चार शीट लगभग लानी पड़ेंगी। कितनी, चार शीट्स हम ला रहे हैं। फिर हम बात करते हैं, और डायरेक्ट आगे मैं बताने वाला हूं, डायरेक्ट सिंपल ट्रिक से आप पूरे घर का खर्चा निकाल सकते हो। अठारह सौ रुपये की हमने शीट पकड़ ली, वन पॉइंट टू एम एम की मिल जाएगी, वन पॉइंट फाइव एम एम की मिल जाएगी, दो एम एम की मिल जाएगी, तीन एम एम की मिल जाएगी। जितनी मोटी लोगे उतना उसका खर्चा बढ़ता जाएगा। तो अठारह सौ रुपये हम पकड़ते हैं, एक शीट का कॉस्ट है। चार शीट्स हमें लगने वाली हैं, फोर इंटू अठारह सौ करेंगे तो बहत्तर सौ रुपया हमारा कुछ शीट का खर्चा आएगा। कितना, बहत्तर सौ रुपया हमारा शीट लगाने का खर्चा आने वाला है। फिर क्या होता है, जब आप दीवार पे उस पर चिपकाते हो, जो हमारी दीवार रहती है डायरेक्ट, तो उस पर ना मोल्डिंग लगा लो। मोल्डिंग से थोड़ी स्ट्रेंथ मिलती है, क्योंकि मोल्डिंग पे गम ग्लू लगता है तो अच्छा चिपकता है वो। तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मोल्डिंग लगाते हो जब तो सुंदर भी दिखती है और वो भी है। तो एच मोल्डिंग होती है हमारी बीच में। तो देखो इधर समझना कैसे शीट्स को लगाया जाता है। ये हमारा एक रूम है, लगा लो ये रूम है, तो जो कॉर्नर्स होते हैं वहाँ मोल्डिंग एक ये लगती है, मोल्डिंग शीट्स स्ट्रिप्स आती हैं वो यहाँ लगती हैं ऐसे, तो वहाँ यू मोल्डिंग लगती है। कौन सी, यू मोल्डिंग. तो चार लगेंगी, एक दो तीन चार, चार मोल्डिंग हमने लग ली। और बीच में हमारी हर शीट के बाद एक एच मोल्डिंग लगती है इधर इधर, तो वो चार लगेंगी। तो डेढ़ सौ रुपये की एक मिलती है आपको मोल्डिंग, लंबी दस फुट की होती है। तो छः सौ छः सौ का हमने पकड़ लिया, डेढ़ सौ रुपये की थी, चार चार लगी, छः सौ रुपये उसका खर्चा आ गया। एडिजिव हम चिपकाने के लिए यूज़ करते हैं तो लमसम दस बाई दस के कमरे में दो बोतल लग जाती है, तो चार सौ रुपये का उसका खर्चा आ गया। लेबर कॉस्ट इस समय चल रही है अठारह रुपये से पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट, मतलब इसको यूवी शीट को लगाने का। तो मैंने अठारह रुपये खर्चा पकड़ लिया कि अठारह रुपये हमारा मिस्त्री ले रहा है। तो हमारा कितने सौ स्क्वायर फीट का वो है, मतलब एरिया, ठीक है। तो अठारह इंटू हंड्रेड करेंगे तो अठारह सौ रुपया लगभग, कम से कम अठारह सौ रुपया हमारा लगाने का लेबर खर्चा ले जाएगी। तो टोटल खर्चा अगर पकड़ते हैं दस हज़ार छः सौ रुपया हमारा यूबी मार्बल शीट एक दीवार पे लगाने का खर्चा आ रहा है। कितना, दस हज़ार छः सौ रुपया। और अगर हम पकड़ें सौ रुपया स्क्वायर फीट आता है, कितना, सौ रुपया पर स्क्वायर फीट आपसे रेट ले लेंगे इस समय। अगर हम बात करते हैं आपकी कोई भी दीवार है, आपकी दीवार है पहले दस बाई दस की दीवार है, इसका निकाल लो, सौ रुपया से टाइम रेट चल रहा है, सौ इंटू सौ करेंगे तो कुछ दस हज़ार रुपया हमारा एक दीवार को लगाने का खर्चा आ रहा है। आपकी दीवार है अगर पंद्रह बाय तेरह की, ठीक है, दोनों को मल्टीप्लाई करो, सौ रुपया रेट चल रहा है तो सौ से मल्टीप्लाई कर लो तो आपको मिल जाएगा आपको यूवी मार्बल शीट लगाने का खर्चा इस समय कितना चल रहा है। अभी मैं बताता हूँ आपको, जब भी मार्बल शीट लगाओगे तो कहाँ आपको गलतियाँ नहीं करनी है। देखो आप समझते हैं, जब भी आपको यूवी मार्बल शीट लगवानी है, पहले तो आपकी दीवार पे थोड़ा क्लीन कर लो, अंडुलेशन नहीं होनी चाहिए। मगर अगर आपकी दीवार ऊपर नीचे है, थोड़ी भी प्लास्टर में थोड़ी गड़बड़ है, तो उसको पुट्टी करवा लो, कुछ सिर्फ जो आपका सरफेस रहेगा सीधा रहेगा तो यूवी मार्बल शीट की लाइफ बढ़ अच्छी रहेगी। नहीं तो क्या रहता है, बीच में गैप होता है, हवा भर जाती है और थोड़े टाइम बाद वो धीरे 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 निकलने लग पड़ती है। तो आपको पहले तो पूरी जो सरफेस है लेवल कर लो। दूसरा, प्रोफाइल यूज़ करते हो तो अच्छा रहता है, उससे थोड़ा एक्स्ट्रा बॉन्ड मिलता है एज़ कंपेयर टू डायरेक्ट अगर आप दीवार पे चिपका देते हो। आप डायरेक्ट दीवार पे भी चिपका देते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जब भी आपको डायरेक्ट दीवार पे चिपकाना है, एक तो आपको जो एडेसिव आता है जैसे फिक्स बोल्ट का आता है, जो भी कंपनी का यूज़ करते हो आप, बीच में वो लगाना है और शीट के चारों तरफ आपको क्या करना है, हीट एक्स लगाना है। क्या हीट एक्स जो फेविकोल का आता है, हीट एक्स आप शीट पे भी लगाओ और हीट एक्स आप दीवार पे भी लगाओ, दोनों चीज़ों पे लगा के आपको उसको प्रॉपर से चिपका देना है और प्रॉपर से रब कर लेना है जब एक बार फिक्स हो जाए। फिर नेक्स्ट टाइम उसकी दूसरी शीट चिपका दो। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और थिकनेस पॉसिबल हो दीवारों पे थिकनेस आप डेढ़ से दो एम एम, दो एम एम की थिकनेस बहुत है, तीन एम एम की भी चिपका सकते हो, लो लगा लो। बाकी आप इसको अलमीरा पे यूज़ कर सकते हो, जहाँ आप जो किचन बनाते हो आजकल लेमिनेट यूज़ करते हो तो उस पर आप लगाओ, उस पर काफ़ी अच्छा लुक ये दिखता है। तो एक अच्छा ऑप्शन है। आप पीवीसी के बजाय, पीवीसी थोड़ी महंगी पड़ती है, मतलब सेम रेट पड़ता है, पीवीसी लगवाओ या यूवी शीट्स। यूवी शीट्स का थोड़ा लुक अट्रैक्टिव दिखता है और पैन मतलब एकदम सरफेस स्मूथ दिखता है। पीवीसी में थोड़ा पैनल्स दिखेंगे, वॉलपेपर थोड़ा लाइफ कम होती है, चांसेस होते हैं निकलेंगे, लेकिन वो सस्ता पड़ता है। तो अगर आप चाहते हो इन सब पे मैं वीडियो ले आऊँ, वॉलपेपर लगाएं या पीवीसी लगाएं या louvers लगाएं, दीवार पे सबसे अच्छा और सस्ता क्या रहेगा, क्या लगाएं, वो अगर आप कमेंट करोगे, अगर हंड्रेड कमेंट हो गए उसी दिन चारों ऑप्शन पे वीडियो आ जाएगी। ऐसी वीडियो आपने यूट्यूब पे और कहीं नहीं देखी होगी। अभी मैं एक लेता हूँ अलविदा, लेकिन।